हाई आज हमें युनिक की कंस्ट्रेंट का चेक कंस्ट्रेंट का और डिफर्ट कंस्ट्रेंट का लिए देखते हैं इसलिए हमें पहले एक टेबल क्रियेट करेंगे क्रियेट टेबल स्टूदेंट स्टूदेंट डिटेल्स का हमें एक टेबल क्रियेट करेंगे उसमें तो ओ कॉलम्स का तो स्टूदेंट आईडी ऑफ टाइप इंटीजर यह तो प्रैमरी की दे रहे हैं एफ लिए मैंरे cultivे बातना विए मैं एक टेबल यह चीं स्टूदेंट स्टूदेंट थिए नीदेखते लिए डाईट तेखते लिए सो फीड्र देबल के स्टूदूदे क्यों गुतित नेम दे रहें हो और टेप पार के यह भी युनीक कंश्रेंट दे रहें हो इसके और उसके बाद हमें सिटी दे रहें हो यह हमें क्या कर रहें हो यह डिफोल्ट कंस्रेंट इसको तो में पूना दे रहें हो ओके यह हमें टेबल क्रियेट कर रहे हैं देखा अभी स्टूडेंट डिप्रामरी की हो गया वो चनॉर्टनल है और वो चेक कंस्रेंट दिया है मतलब वो चेक करेइगा स्टूडेंटर डियो ड् सीरो और दिदी जीरो हें यह रहें दिखते में student का details matter करने वक्त सिथी नहीं है तो वो default ना इंसर्ट कर लेता है वह अभी हम इंसर्ट करते हैं ना इस hading two student details वन कमा अनर क्रुमा सीधी मेदु मेले बांगर देता हूं कुछ कर लेते हैं तोस्रा वाले से इंसेट कर लेते हुए तोस्रा वाले से इंसेट कर लेते हैं सब अलग अलग नाम दे रहे हुए पहले हमें मुंबई, बैंग्डो, डिल्ली, कालकटा, माइस्वर यह सब दे रहे हुए मैं अभी इंसेट करने के लिए ट्राइ कर रहेती हूं इसलिए वो प्राइमरी की कंस्रेंट का एरर आते हैं अलग करते हैं इसलिए वो सब है टू वाले इंसेट होगा अभी सब इंसेट होगा अभी चेक करेंगे select start from देखेंगे अभी पहले प्राइमरी की का इंसेट करने के लिए देखा अभी प्राइमरी की का देखते हैं अभी दूसरा क्या करेंगे हम इसमें तो जीरो करेंगे कि मतलब यह देखते हैं चेक कंस्रेंट चेक कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं अभी यह select करके execute किया तो violation of जीक यूनिक की constraint का आ रहे हैं के ना ओके sorry यह यह आ रहे हैं मैं अभी यह यूनिक की करते हैं अभी हमें इसमें तो यह पीसे कुछ तो गाली पके थी मैं अब यह पर और करेंगे वह यह देखो इंसर सेट में चेक कंस्रेंट का एरर आ रहे हैं मतलब हमें यहाँ जीरो दिया है मैं यहाँ चेक कंस्रेंट का चेक कर रहे हैं तर मतलब वह greater than 0 ही रहना चाहिए कि लिए हमें अभी आ ओलरी अंभी सिर्टेंट पिस देंगे हमी वह चेक करने के लिए ट्राइग किया तो अभी देखो तो 7 कि आई वे सेम नेम ओरी से देखो क्या है और अरड़ी एबी सी है इसलिए आमें और उसके बाद आपी करने के लिए ट्राइग किया तो चेक युनिक की चाहिक का यह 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 होता है और डूपल्केर्ट को अलोग नहीं करते हैं और डीफॉल्ट के लिए हमें देखते हैं अभी दूसरा वाल्यूज इंसर्ट कर लेते हैं हमें उसमें सेवन ती वीरच ओलरी है तो हम रेक्ष्मी कर रहे हूं अभी इसमें तो में कुछ वाली भी नहीं देखते हैं तो अब यहां कॉलम नेम्स भी देना है क्यांकि स्टूडेंट डायरी कामा स्टूडेंट नहीं है ओके वह दोनों दे रही हूं अभी एक्सक्यूट कर गया है अभी देखते हैं वह उसका वाल्यूस क्या होता है देखते लेश में इसके रहे डिफॉल्ट पूना आगया यह य मतलब हमें यहां तो इसका स्टूडेंट का सीटी नेंतृ डोस लोना यहन अभी अभी अ प्रैमरी की का चिक का और सूनिक की और डिफॉल्ट का डिफॉल्ट स्टिल का सबगल यह क्लि प। के लिए तो अच्छे कंस्ट्रेंट कर रही हूं यहां greater than zero ही होना चाहिए वो चक कि यहां हमें और युनिक की है uniquely same unique का name मतलब यहां name और दूसरा name पी वही देने के लिए try किया तो हमको error आता है है वही uniquely मतलब अलग अलग records के लिए uniqueness चाहिए इसके लिए यह unique constant है वो null values भी नहीं अलोग अलोगता है और default value से default का मतलब कोई record में हमें नहीं दिया तो city ऐसा name नहीं दिया तो default value हमें यहां पुना दिया है इसलिए वो पुना रख लेता है यही आज के लिए धन्याओं आज़िए आज के लिए दन्याओं